नमस्कार, न्यूस्कलिकी डेली राउंडप में आपका स्वागत है, यह नजर डालते हैं एक बार हेड्लाइन्स पर देश बर में रिकॉर्ड 7,446 नए मामले, 175 लोगों की मौत, मिलोड क्योंकि इतनी देर, धाई दशक में सबसे बड़ा त्रिड्डियों का हमला, किसानों को भारी नुकसान स्वास्तमंत अले दवरा जाड़ी आकड़ों की मुताबिक बीते 24 घंटों में, यानि कल 28 मई सुबा 8 बजे से लेकर, आज 29 मई सुबा 8 बजे तक, अब तक के सबसे अधिक, यानि 7,466 नए मामले दर्ज किये गए हैं, और कॉर्णा के कारण 175 मरीजों की मौत हो चुकी है जिसमें से 42.87 यानि 71,106 मरीजों को ठीक किया जा चुका है, और कॉर्णा संक्रमन के कारण अभी तक कुल 4,706 मरीजों की मौत हो चुकी है, इसी के साथ देश में अब कुल सक्रिय मामलों की संक्या बढ़कर 89,987 हो गई है, आइसी एमार द्वारा आज सुबा 9 बजे जारी आखणों के अनुसार अभी तक कुल 34,83,838 सैंपल की जांच की गई है, जिन में से 1,21,702 सैंपल की जांच बीते 24 घंटों में ही हुई है, कौरणा संक्रमाट के सबसे अधिक मामले 13 राज्यों से सामने आये हैं, जिसमें महराश 2,598 नए मामले, डिल्ली से 1,024 मामले, तमिलनाडू से 827, गुजराच से 367, राजिस्तान 364, पश्चिम बंगाल 344, बिहार 235, मधर प्रदेश 129, उतर प्रदेश 189, तिलंगाना 15 158, हरियाना 123, जम्मु कश्मीर 115, करनाटक 115, ये इस नए मामले सामने आये, साथी केरल से 84 नए मामले, आयर प्रदेश से 80, असम से 75, उरिसा से 67, उतराखंट से 31, उतराखंट से 31, जारखंट से 21, लद्दाग से 20, पंजाब से 19, नागलिन से 14, ट्रपुरा से 12, मनिपूर स से 3, और एक-एक नया मामला, गोवा, मेघालय और अनुनाचल प्रदेश से सामने आया है, साथी देश के चार राज्यवक्य इन्रिशाषित प्रदेशों से कोई नया मामला सामने नहीं आया है, जिसमें अंडमान और निकोबार दीप समू, दादर और नागर हवेली, मेज जोरम और सक्किम शामिल है, खोजखबर के नए एपिसोड में वरिश पत्रकार भाशा सिंग में उठाया न्याए का सवाल, जब इंक्यानबे लाख प्रवासी मजदूर घर पहुंच गए, तब सुप्रीम कोड क्यों जागा, सैकड़ों जाने चली गई, लाखों हो गए त यानि जब क्रिशी खेती सूख गई, तब बारिश से क्या फायदा, मिलोड आपने भी कुछ ऐसा ही किया, आप सुप्रीम कोड ने केंडर सहित बाकी राज सरकारों को आदेश दिया, कि जितने भी प्रवासी मजदूर हैं, जो जा रहे हैं वापस, उनसे किराया ना वसूल जाए, बसों तक का किराया ना लिया जाए, ट्रेन का किराया ना लिया जाए, और तो और, मिलोड ने यह भी कहा, कि उन्हें खाने पीने का इंतजाम भी दिया जाए, यानि सब कुछ दिया जाए, जो उन्हें मिलना चाहिए था, और यह उन्होंने तब किया, जब सरकारी आकड़ों के हिसाब से 91 लाक यानि 91 लाक माइगरेंट मजदूर प्रवासी मजदूर घर पहुच चुके हैं अपुष्ट सूत्रों के हिसाब से यह आकड़ा एक करोड़ से भी अधिका है एक करोड़ मजदूर जब घर पहुच गए तब आप जागे मिलोड इतनी देर क्यों कर दी आपने आने में पिता नन्य बच्चे के लिए दूद लेने गया बच्चा भूग से बिलखता हुआ दम तोड़ देता है पिता वापस आता है और प्लेटफॉर्म बरबैठा बिलखता रह जाता है उधर नन्य बच्चा अपनी मरी हुई मा को प्लेटफॉर्म पर जाने की कोशिश करता है उसका शॉल उसके शरीर से खीचता है केलता है यह सारे हिर्दे विदारक दिल को चीजने वाले दृश हमारे आसपास घटित हो रहे हैं और यह चीख चीख कर पूछ रहे हैं सुनो मिलॉड कोरोना लॉकडाउन के समय कुछ तो करो ना क्या कोच अदालत ने सुप्रीम कोट ने पंदरा मई को इसी तरह की एक पी आईयल दाखिल की गई थी उसकी सुनवाई करने से मना कर दिया था और कहा था कि हम प्रवासी मजदूरों को मॉनिटर नहीं कर सकते इससे पहले भी अलग-अलग जंग से उनके बयान आये थे जब कहा गया था जब पूछा गया था कि वे हस्तक शेप करें और सरकारों से कहें कि जो प्रवासी मजदूर है ने जिन्दा रहने के लिए पैसे भी चाहिए उस समय ये तक कहा गया कि खाना मिल रहा है तो पैसे की क्या ज़रूरत है अगर सोचिए दो महिने से अधिक समय जो लॉक समय हस्तक शेप किया होता तो आज ग्रिश्य क्या होता यहां यह भी याद रखना जरूरी है कि ठीक इसी समय देश की जो उच्छ नियाले हैं जो हाई कोट्स हैं देश के उनका रवया क्या रहा उन्होंने किस तरह से इस पूरे अभूत पूर्व संकट को देखा समझा सु हैं उन्होंने बेहत समवेधन शील ढंग से हस्तक शेप किया कई ने तो सुवो मोटो यानि स्वतह मामले का संग्यान लिया और रास सरकारों को जबरदस्त फटकार लगाई उन्होंने कहा कि जो हाल है उसे देखकर उनकी आँख में आसु आ रहा है जो हाल है वह बेहत खौ ओफनाक है गुजरात हाई कोर्ट तो जो कर रहा है वह तो शायद बिल्कुल दूसरे ढंका ही एक्टिविजम हमें दिखाई दे रहा है जहां वह लगातार सरकार से जवाब तलब कर रहा है उसे मजबूरी में यह तक कहना पड़ा कि अगर सही समय सरकार ने काम नहीं किया अस्पतालों में इंतिजाम नहीं किया तब वह खुद जाकर वहां निगरानी करेगा वहां ओचक दौरा करेगा इंस्पेक्शन करेगा हाई कोर्ट इस तरह के तमाम हाई कोर्ट आप पाएंगे इस समय कि किस तरह से दखल दे रहे हैं हस्तक शेप कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि जिस समय सरकारों ने गरीबों के प्रती पूरी तरह से अपनी सारी जिम्मेदारियों से आखें मोड ली हैं कंदे जटका दिये हैं उस समय उन्हें उनका समयधानिक हक जिन्दा रहने का हक आर्टिकल 21 के तहत मिल सके आप पाएंगे कि जो तमाम हाई कोर्ट हैं जो इस समय आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा जो 12 हाई कोर्ट जिन्होंने अलग-अलग समय पर हस्तक शेप किया जिसकी शुरुवात हमें केरल हाई कोर्ट से दिखाई देती है केरल सरकार ने जो सबसे त्वरिट टिपणी की सबसे त्वरिट कारवाई की वहाँ पर भी केरल का जो उच्छ नियाले है उसने सरकार से जवाब तलब किया और कहा कि आप हमें नियमित तोर पर रिपोर्ट देंगे और यह काम उसने मार्च के अंत से शुरू कर दिया इसी तरह से हम पाते हैं करनाटक हाई कोड करनाटक में जहां पर सरकार पूरी तरह से मज लाग खड़ी हुई दिखाई दे रही थी, बिल्डर लॉबी के दबाव में वह माइग्रेंट प्रवासी मजदूरों को वापस जाने के लिए देने को तयार नहीं थी, वहाँ पर करनाटक हाई कोड ने हस्तक शेप किया और कहा कि जो बुनियादी अधिकार हैं उनसे उन् संबे ने किस तरह से इस संकट से जो अभूत पूर्व है संकट उससे निपटने में मदद की कहां तक उसकी जो नैतिक मूल्य हैं वह उसके साथ रहे और इस लिहास से अगर आप देखिए तो न्यायपालिका का जो ये केस है ये बहुत दिल्चस्प है जिस पर ध्यान देन बहुत जरूरी है यहां पर हम बात कर रहे हैं आपने देखा कि हाई कोर्ट ने कैसे काम किया आपको इसमें स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा जो भारत के शीर्ष नयायविध हैं जो वरिष्ट वकील हैं फालियस नरिमन उनका कथन जो उन्होंने एक लेट लिखा और व बूत पूर्व संकर से निपटने में जनता की मदद करनी चाहिए यहां एक बात और इस पूरी प्रक्रिया में एक बात साफ होती है कि कम से कम हमें आंत तक कोशिश करनी चाहिए संघर्ष करने की आप देखिए कि सुप्रीम कोट का दर्वाजा किल लोगों ने खट खट आ जिसमें पी चितंबरम, इंद्रा जय सिंग, आनंद ग्रोवर, जेब द्वारकादास, प्रशांद भूशन, गायतरी सिंग, सिधार्ट और कई और लोग उन्होंने जब दर्वाजा खट-कटाया सुप्रीम कोट का तब शायद बड़े पैमाने पे लोगों में ये निराश परपुर के प्लेटफॉर्म पर पड़ी महिला का शव हो, बनारा से निकली दो लाशे हो, स्पेशल श्रमिक ट्रेन से, या फिर वह पिता जो अपने पिता लाडले को खो चुका, या इस तरह के अंगिनत मामले, ये सारे के सारे मामले अंदेखे नहीं रह सकते, अंदेखे दृष्य को दृष्य बनाने की जिम्मेदारी हमारी और आपकी है, देश की राजनितिक सत्ता हो, या मिलोड हो, उन्हें जगाने की जगजोरने की जिम्मेदारी हमारी और आपकी है, राजिस्थान और मध्यप्रदेश में आतक मचाने के बाद, तड्डियों का दल बुद प्रकोप से अचुता रहने वाला पंजाब भी इस बार इनके हमले की आशंका है फरीदाबाद सिर्थ त्रिडी चितावनी संगठन के एक अधिकारी ने कहा कि यह कोई नई समस्या नहीं है और लंबे समय से हम इसका सामना कर रहे हैं इस साल त्रिड्डियों का प्रकोप 26 साल में सबसे भयावा है केंडी ग्रे मंत्राले के अनुसार राजिस्थान के 21 जिले मद्र प्रदेश के 18 जिले गुजरात के दो जिले और पंजाब में एक जिले में अब तक तिड्डी पर काबू पाने में के लिए अनेक कदम उठाए गये हैं राजिस्थान के कृशी विभा के आयुकत ओम प्रकाश ने बताया हमने किराई पे लिए गये ड्रोन का उप्योग करना शुरू किया है और आने वाले कुछ दिनों में अवशक्ते अनुसार ड्रोन के इस्तमाल किये जाने की संभावना है LWO की अधिकारी ने कहा कि टिड़ी के प्रकोप को रोकने के लिए समन्वीत प्रयास किये जा रहे हैं इस से पहले टिड़ी दल का प्रयोग राजिस्थान और गुजरात तक ही सीमित था लेकिन टिड़ीयों को परयाप्त भोजन नहीं मिलने की वज़ा से वे जोरदार हवाओं की मदद से दूसरे इलाकों में भी बढ़ रहे हैं Newsclick की daily round up में बसेतना ही इन सबी खबरों को और विस्तार में जानने के लिए आप जा सकते हैं Newsclick की website साथ हिशाथ आप हिंदी website भी जा सकते हैं हमें subscribe किजीए YouTube पर follow किजीए Twitter, Facebook और Instagram पर देख्ते रहे Newsclick धनयवाद